हेलो नमस्कार दोस्तों तो आप देख रहे हैं जियो बिन्यू इस तो वक्त हो गया है सुबह सुबह की बड़ी खबरों को जानने का जियां मदप्रदेश के साड़े चार लाख पेंसनर की महंगाई रहत तीन प्रतिशत बढ़ाई जा सकती है इसके लिए 36 गड़ सरकार से सहमती बनाने के प्रयास किये जा रहे हैं महंगाई रहत में व्रधि करने के लिए दोनों राज्यों के बीच सहमती होना अनिवार है क्य किया था तब महंगाई रहत में 5 प्रतिशत की ही व्रधि की गई थी अब मुख्यमंत्री सिवरा सिंग चोहान के निर्देश पर वित्विभाग ने 36 गड़ सरकार को महंगाई रहत में व्रधि करने समन्दी पत्र लिखा है प्रदेश के पेंसनर काफी समय से कर्मचारियों के समान महंगाई रहत देने की महंग कर रहे हैं, सरकार भी इससे सहमत है पर 36 गड़ सरकार से सहमती लेने का प्रविधान आड़े आ रहा है सर्वे में हुआ खुलासा, 68% सेलफी, 64% टाइम देखने के लिए मुबाइल फोन का कर रहे हैं लोग इस्तेमाल बैटरी डिशाज होने पर 12% लोगों को होती है परिशानी जिहां मुबाइल स्मार्टफोन अब कॉलिंग से ज़्यादा यूजर्स के दूसरे इस्तेमाल में काम आ रहे हैं हाली में कराएगे एक सर्वे में सामने आया है कि हर 10 में से 6 लोग मुबाइल फोन के बिना एक दिन भी नहीं रह पाते हैं 68% लोग सेलफी लेने और 64% लोग टाइम देखने के लिए अपने मुबाइल फोन का इस्तेमाल करते हैं 10 में से 3 लोग कभी भी अपने मुबाइल फोन के बिना घर से बाहर नहीं निकलते हैं सर्वे में सामिल लगभग आधे लोगों के लिए मुबाइल फोन की बैटरी डिशार्ज होना चिंता की बात होती है आधे से जदा यूजर्स अपने फोन को दिन में दो बार चार्जिंग पर लगाते हैं इनमें से लगभग 12% लोगों को अपने फोन की बैटरी का डिशार्ज हो जाना सबसे बड़ी चिंता का कारण होता है वे बार बार अपने फोन की बैटरी को चेक करते रहते हैं लगभग 48% लोगों के लिए मुबाइल फोन का गुम हो जाना बैंक कार्ड, कार की चाबी और यहां तक की शादी की अंगोटी खोने से भी जादा चिंता की बात हो जाती है एक इनसान दिन भर में दो घंटे स्मार्टफोन स्क्रीन को देखता है इसके सांथी कॉल के अलावा लगबग बचास बार अपने फोन को नोटिफिकेशन के लिए चेक करता है बतादें के रिसर्च के आकडों से ये भी सामने आया है कि लगबग 16% लोग मोबाईल फोन का इस्तिमाल मिरर के रूप में करते हैं 62% मौसम का पुर्वानुमान जानने के लिए और 27% मैप लोकेशन जानने के लिए करते हैं मोबाईल के अन्य उपयोगों में जैसे की इमेल भेजना, निउज पढ़ना, बैंकिंग, शॉपिंग, ट्रेन, एयर बुकिंग, गेमिंग, रेसिपी बनाना, अलार्म, अपॉइंटमेंट देखना शामिल है क्रिप्टो निवेशकों को अंधेरे में नहीं रख पाएंगी कमपनिया, गुमराह करने वाले विग्यापन पर लगेगी रोक से जुड़ हुए कारिय, संगीत, विडियो गेम आदी शामिल है भारतिय विग्यापन मानक परेशद ने बताया कि इस तरह के विग्यापनों में यह भी दिखाना अनिवारे होगा कि क्रिप्टो के लेंदेन में किसी भी तरह के नुकसान के लिए नियामक जिम्मेदार नहीं होगा ASCI के अनुसार सभी ओनलाइन डिजिटल संपत्ती को क्रिप्टो की सेवाओं के विग्यापनों में महत्दपुन और जरूरी बिंदों को अस्विकरण में दर्साना होगा ओनलाइन डिजिटल संपत्ती में क्रिप्टो या NFT शामिल है ASCI के अनुसार क्रिप्टो करंसी में लेंदेन के दिशा निर्देशों की घोषना उध्योग से जुड़े लोगों सरकार और वितियन नियामकों के साथ परामर्श के बाद ही की गई है नियामक की तरब से ये दिशा निर्देश ऐसे समय में जारी किये गए हैं जब लगतार क्रिप्टो या NFT से समधित विग्यापनों की संख्या बढ़ती जा रही है IPL 2022 के मैचों का प्लान तयार इस बार कुल 70 लीग मैच, 55 की मेजबानी करेगा मुंबई जियाँ IPL के 15 वे सीजन, IPL 2022 की तयारियां जोड सोर से जारी हैं कोरोना महमारी के चलते यह लीग लगतार तीसरी बार बायो बबल में आयोजित की जाएगी ऐसे में PCCI ने योजना बनाई है कि वह UAE में जिस तरह से तीन स्थानों पर यह लीग आयोजित की जाती रही है ठीक उसी तरह से इसे भारत में भी मुंबई और पुने में मिलकर आयोजित किया जाए मुंबई और पुने की दूरी 150 किलोमीटर ही है जिसे की लीग की टीमे बायो बबल में ही यहां असानी से आ जा सकती है वैसे भी PCCI के पास मुंबई में इंटरनेशनल सुविधाओं से लेस तीन मैदान है जबकि पुने स्टेडियम को मिला कर उसके पास कुल चार स्टेडियम हो जाएंगे क्रिकेट वेबसाइट की एक रिपोर्ट के मुदाबिक इस बार इस लीग में कुल 70 मैचों की मेजवानी महरास्ट के चार अलग-लग मैदानों पर होगी इन चार में से तीन मुंबाई के स्टान है जिन में वानखेड़ स्टेडियम, ब्रेबोर्ण स्टेडियम और मुंबाई के डिवाई पार्टिल स्टेडियम है इन तीनों मैदानों में कुल 55 मैच आयोजित की जाएंगे जबकि बाकी के 15 मैच पूने के MCA स्टेडियम में आयोजित होने की संभावना है आमाद्मी पार्टी के नेता ने दाका सवाल बोले अमित साह का बेटा दोबई के सेखो संग करोडों कमाएगा और UP का यूवा गोबर बेचेगा जबकि इनकम वाले बयान के बहाने गरिह मंत्री अमित साह के बेटे जैसाय जो की BCCI के सचियू है उन पर निशानसाधा संजे सien ने कहा की अमित साह का बेटा जैसाय दोबई के सेखों के साथ करोडों कमाएगा और UP का यूवा गोबर बेचेगा दरसल प्रधानमत्री नरेंद्र मोदी ने उत्तरप्रदेश विधानसभा चुनाओं के बीच उन्नाओं में चुनावी जनसभा को संबोधित करते हुए आवारा पश्को के विशेपर कहा कि अब जानवरों के गोबर से भी आपकी आये होगी इसको लेकर संजे सिंग ने ट्वीट करते हुए कहा कि मोदी जी की गोबर योजना मोदी बोल रहे हैं अब नौजवान गोबर बेचकर आमदनी करेगा और अमित साह के सहजादे जैशाह दुबाई के सेकों के साथ करोड कमाएंगे इंडियन एकॉनमी के लिए ची खबर मोदीज ने जीडिपी ग्रोथ रेट के अनुमान को बढ़ा कर किया 9.5 फीसदी जिहां रेटिंग एजनसी मोदीज इन्वेस्टर सर्विस ने कैलेंडर वर्ष 2022 के लिए भारत का ग्रोथ रेट अनुमान बढ़ा कर 9.5 फीसदी कर दिया है मोदीज ने इससे पहले 7 फीसदी का ग्रोथ रेट अनुमान दिया था 2030 के लिए GDP ग्रोथ अनुमान 5.5 फीसदी पर बरकरा रखा गया है मोदीज ने अपने रिपोर्ट में कहा है कि कोरोना महमारी और दूसरे लहर के बाद भारतिय अर्थ वस्ता तेजी के साथ रिकवर कर रही है मोदीज का ये अनुमान आर्बियाई के अनुमान से 60 बेसिक पॉइंट जादा है आर्बियाई ने भारतिय अर्थ वस्ता के 2022 में 7.8 फीसदी के दर से विकास करने का अनुमान जताया है केलेंडर येर के लिए जारी अनुमान के हिसाब से वितवर्स 2023 में ग्रोथ 8.4 फीसदी और वितवर्स 2024 में ग्रोथ 6.5 फीसदी रह सकती है हालाकि केंदर सरकार के एकॉनमिक सर्वे 2021-22 में अग्ले वितवर्स के लिए 8.5 फीसदी के रियल जीडिपी ग्रोथ रेट का अनुमान जताया गया है तो वही बजट में 11.1 फीसदी की 9 मिनल जीडिपी ग्रोथ रेट का अनुमान था एक करोड से अधिक लोगों ने छोड़ी LPG सबसिडी उजवला योजना के तहत इतने लाख लोगों को मिला रोजगार जीहां प्रधानमंत्री उजवला योजना के लागो होने के बाद से देश के करीब एक करोड से जादा लोगों ने रसोई गैस पर मिलने वाली सबसिडी छोड़ दी है केंद्रिय पेट्रोलियम एवं प्राकरति गैस राज्यमंत्री रमिश्वर तेली ने कहा कि योजना के लागो होने से रसोई गैस यानि LPG वितरन प्रणाली के जरिए एक लाख लोगों को रुजगार मिला है एक वेबिनार में उन्होंने कहा कि पिछले 5 साल में LPG की पहुँच 61.9 फीसदी से बढ़कर करीब 100 फीसदी पहुँच गई है प्रणमंत्री गरीब कल्यान पैकेच के हिस्से के रुप में महामारी के दुरान प्रणमंत्री उजवला योजना के लभारतियों को 14 करोड से अधिक भरे सिलेंडर मुफ्त में दिये गए वेबिनार में हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉर्परेशन लिमिटेट के निदेशक राकेश मिस्त्री भी थे जिसमें उन्होंने कहा कि एक करोड से ज़्यादा लोगों ने खुद आगे आकर LPG पर बिलने वाली सबसेडी छोड़ दी है इसका लाभ जरूरत मंदों को मिला है उजवला योजना को घरगर तक पहुचाने के लिए प्रधानमत्री LPG पंचायतों का आयोजन किया गया दिल्ली में बनेगा देश का पहला E-Waste Management Eco Park फिल्मों को बढ़ावा देने के लिए हुए ये फैसले जिहां पार्क तो आपने बहुत सारे देखे होंगे और कई बार वहाँ पर घूमने भी गए होंगे लेकिन दिल्ली में एक नए तरह का पार्क बनने वाला है देश की राजधानी में E-Waste Management Eco Park बनेगा दिल्ली कैबिनेट ने ये अहम फैसला लिया है E-Waste यानी इलेक्टिक कच्रा के निस्तारण को लेकर ब्या बड़ा कदम होगा राश्टी राजधानी में 20 एकड एरिया में इसे बनाय जाएगा आपकी जानकारी के लिए बता दें कि दिल्ली में हर साल 2 लाख टन E-कच्रा होता है केज़रीवाल केबिनेट ने दिल्ली फिल्म पॉलिसी को भी मझूरी दी है फिल्मों को बढ़ावा देने के लिए 3 करोड रोपाय तक की सबसिटी दी जाएगी फिल्म एडवाईजरी बोर्ड की भी स्थापना की जाएगी जो इसे बढ़ावा देने के लिए राय देगी आने वाले दिनों में आप दिल्ली फेल्म फेस्टिवल में भी सिरकत कर सकेंगे दरसर या दिल्ली का अपना इंटरनेशनल फेल्म फेस्टिवल होगा राज्य सरकार इसका आयोजन करेगी हंडिया में अखिलेश यादों ने बीजेपी पर कसा तंज बोले अरेक्षन देने से बचने के लिए बेची जा रही है सरकारी संपत्ती जिहां उत्तरप्रदेश में पांचवे चरण के विधानसभा चुनाओ के लिए सभी दल प्रचार में जूटे हुए हैं सपा देक्ष अखिलेश यादों ने प्रयागराज में जंसभा को संभोधित किया हंडिया में अखिलेश यादों ने बीजेपी पर जम कर हमला बोला बीजेपी पर कटक्ष करते हुए अखिलेश यादो ने कहा कि बीजेपी कहती थी कि वह हवाई चपल पहनने वाले आम लोगों को भी विमानों से यात्रा करने में सक्षम बनाएगी लेकिन इन्होंने था हवाई अड़ो और एरलाइन्स को ही बेच दिया है बतादें कि अखिलेश यादो ने पियम मोदी के एक पुराने बयान पर कटक्ष किया प्रधानमंत्री मोदी ने पहले हवाई चपल पहनने वालों को हवाई यात्रा कराने में सक्षम बनाने की बात कही थी इसी बयान पर अखिलेश यादो ने अब हमला बोला है ताकि आरक्षन ना देना परे यूजर्स के लिए काम की खवर अधार अपडेट के लिए सुरू हुई नई सर्वेस UIDI ने दी जानकारी जो यहां भारत में अधारकार्ड एक जरूरी दस्तावेज बन गया है इसके बिना अधारकार्ड सिर्फ पहचान का परमाण भी नहीं बलकि कई सरकारी और गेर सरकारी बेनेफिट्स के लिए अनिवारे दस्तावेज भी है हमारा अधारकार्ड यूनिक डॉक्यूमेंट है क्योंकि इसमें जरूरी जानकारी मौजूद होती है बच्चों के अधार कार्ड का इस्तिमाल किया जाता है हलाकि कई बार ऐसा होता है कि आपको अधार में नाम पता जनमतिती बदलने की जरूरत पढ़ जाती है या फिर नया अधार कार्ड बनवाना होता है ऐसे में अब आपको अधार सेंटर जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, अब आप घर बैठे, असानी से अपोइंटमेंट ले सकते हैं और अधार सिवा केंदर में लगी लंबी लाइनों से बच सकते हैं अपोइंटमेंट के जरिये आप नया अधार नमांकन, नाम अपडेट, पता अपडेट, मुबाइल नमबर अपडेट, इमेल अपडेट और जनमतिती अपडेट, लिंग अपडेट और बायोमेट्रिक अपडेट करवा सकते हैं इसको आप UIDI के वेब साइट पर जाकर अपो विधायकों को आइफोन 13 गिफ्ट के तौर पर दिया है, जदतर विधायक इस गिफ्ट को पाकर खुस हुए, लेकिन भाजपा ने ये फोन स्विकार करने से इंकार कर दिया, और पार्टी के सभी विधायक अपने आइफोन लोटा देंगे, राजिस्थान सरकार ने पिछल विधायके बजट के बाद सदन से बाहर जा रहे थे, तो उन्हें चमड़े के एक के छोटे ब्रीफ केस में बजट की कॉपी के साथ-साथ आइफोन 13 दिया गया, इस एक फोन की कीमत 75,000 रुपै से 1,000,000 रुपै तक है, यानि कि सरकार ने विधायकों को 1.5 करोड रुपै स देश बर के संभावित मौसम पुर्वानमान के बारे में बता रहे हैं, अगले 24 गंट को तरान पश्चिमी हिमाले में हलकी से मध्यम बारिश तथा बर्फबारी और एक दो स्थानों पर भारी बर्फबारी हो सकती है, बता दें कि पंजाब के उतरे हिस्सो, उतरी हर्याना उतर पश्चिमी उतर प्रदेश और उतरी चतिसगड बिहार, जारखंड और पश्चिम मंगाल में कहीं कहीं पर हलकी बारिश हो सकती है, सिक्किम, असम की कुछिंसो, अरुनाचल प्रदेश और नागलेंड में हलकी बारिश के साथ एक दो स्थानों पर मध्यम बारिश आज का सुविचार, मसहूर लेखाक यश्पाल ने कहा था, बाधाएं व्यक्ति की परिक्षा होती है, उनसे उत्साह बढ़ना चाहिए, मंद नहीं पढ़ना चाहिए तब तक के लिए आपका सुक्रिया